हाय एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि WhatsApp एक न्यू पॉलिसी लेकर आया है, जो उसमें बताया गया है कि आपके जो भी डेटा होते हैं, हार्डवेयर डेटा, वो सारे वो फेसबुक के साथ शेयर कर सकता है और कई सारे कंपनियों के साथ भी वो शेयर कर सकता है। तो अगर हम उसके टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे तो हमारा जो WhatsApp अकाउंट है वो रहेगा। अगर हम उसके टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो हमारा अकाउंट है WhatsApp से डिलीट कर दिया जाएगा। तो काफ़ी लोग डर रहे हैं कि हम WhatsApp को यूज़ नहीं करें और सोच भी रहे हैं कि अगर हम WhatsApp को यूज़ नहीं करेंगे तो उसके जगह पर हम क्या यूज़ करेंगे। तो उसके जगह पर मैं एक एप्लीकेशन आपको बताने वाला हूँ जिसे आप यूज़ कर सकते हैं, जिसका नाम है सिग्नल। तो इसके जो डाउनलोड्स है वो काफ़ी प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं और काफ़ी लोग इसे डाउनलोड कर रहे हैं और ये काफ़ी सिक्योर भी है। तो इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं वो आपको WhatsApp की तरह ही आपको मिलेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप इसमें कैसे अकाउंट बनाएंगे और इसको आप कैसे यूज़ करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो सिग्नल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर में आपको ईजिली मिल जाएगा, या इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी देने का कोशिश करूँगा, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो इसके जो टर्म एंड प्राइवेसी पॉलिसी है इसको आप पढ़ सकते हैं। और चलिए हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। तो जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो जो आपके कॉन्टैक्ट्स होते हैं वो इनको एक्सेस करने का ये परमिशन मांग रहा है। तो चलिए हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए परमिशन मांग रहा तो हम अलाउ कर देंगे। उसके बाद स्टोरेज का भी कर देते हैं, मैनेज फ़ोन का भी कर देते हैं। तो हम परमिशन देने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। जो ऊपर में आपका कंट्री यहाँ पर सिलेक्ट हो जाता है इंडिया, अगर नहीं होता तो आप खुद से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाता है, अगर नहीं आता है तो आप मैनुअल इसमें अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिए। जिस तरह आप WhatsApp में अकाउंट बनाते वक्त आप मोबाइल नंबर देते हैं तो सेम वैसा ही आपको इसमें भी देना होगा। तो मोबाइल नंबर देने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा सा प्रोसेस होगा। उसके बाद ओटीपी आएगा आपके फ़ोन नंबर पर, वो ओटीपी यहाँ पर आप ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा, जैसा कि आपने देख मेरा स्क्रीन पर, तो ऑटोमेटिक यहाँ वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम डालना होगा, जो भी आप अपना नाम डाल सकते हैं, फर्स्ट नेम जो भी आपका होगा। तो चलिए हम डाल लेते हैं अपना नाम। उसके बाद अपना लास्ट नेम यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो लास्ट नेम डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर शॉर्टकट में क्या कर देते हैं। उसके बाद ऊपर में आप देख रहे हैं आप अपना प्रोफाइल पिक्चर भी यहाँ से आप लगा सकते हैं। फिलहाल हम प्रोफाइल पिक्चर नहीं लगाते हैं और आप चाहे तो लगा सकते हैं। ऊपर में देख रहे हैं कैमरा का एक आइकन है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आप अपने जो भी गैलरी में फ़ोटो होंगे वहाँ से आप अपना प्रोफाइल पिक्चर भी आप यहाँ से लगा सकते हैं, नहीं तो आप बाद में भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर नाम एंटर कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक पिन यहाँ पर क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग पिन सेट करना होगा। तो चलिए हम कर लेते हैं।
पिन सेट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। तो वही पिन को आपको दोबारा यहाँ पर कंफर्म करना होगा। तो चलिए हम कर लेते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। पिन क्रिएट हो रहा है, तो चलिए हम वेट कर लेते हैं। तो हमारा जो अकाउंट है वहाँ पर क्रिएट हो चुका है। और ऊपर में आप देख रहे हैं एक पॉपअप की तरह ऊपर आया है। तो इसमें दिया गया जो भी आपका एसएमएस आता है, मेन एसएमएस, उसको भी आप इस एप्लीकेशन में रिसीव कर सकते हैं। और अगर आप नहीं करना चाहते तो आप नहीं भी कर सकते हैं। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर परमिशन मांग रहा है कि जो भी आपका जो मेन मैसेज होता है वो इस एप्लीकेशन में भी आप रिसीव कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर यस कर देते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो ऊपर में आप देख रहे हैं अपने प्रोफाइल वाला आइकन पर हम क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ऊपर में आपको एसएमएस शो हो जाते हैं जो हमने यहाँ पर ऑन करके रखा है। उसके बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और जिसे भी हमने ऑन करके रखा है। उसके बाद यहाँ पर आप प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जो स्क्रीन लॉक भी यहाँ से ऑन कर सकते हैं, स्क्रीन सिक्योरिटी लगा सकते हैं और काफ़ी सारे यहाँ पर दिए गए हैं फीचर जिनसे आप एक एक करके आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं रीड रिसिप्ट जिस तरह आप Whatsapp में दिए गए थे सारे चीज़ वो सही आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको ब्लॉक जिसको आप कीजिएगा तो ब्लॉक यूजर यहाँ पर आपको शो हो जाते हैं। और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अपीयरेंस पर आप क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डार्क मोड में और लाइट मोड में भी आप कर सकते हैं। यहाँ से आप लैंग्वेज को यहाँ पर चूज कर सकते हैं। सिस्टम डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके आप काफ़ी सारे यहाँ पर लैंग्वेज आपको मिल जाते हैं। जो लैंग्वेज में आपको इस एप्लीकेशन को यूज़ करना होगा वो लैंग्वेज आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और इसे चेंज भी कर सकते हैं। तो चलिए हम इंग्लिश कर देते हैं। उसके बाद ऊपर में आप देख रहे हैं थीम है, तो थीम को आप चेंज कर सकते हैं। आप डार्क मोड में भी इसे यूज़ कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। जैसे हम लाइट पर क्लिक करेंगे तो देखिए दूसरा ऑप्शन यहाँ पर मिल चुका है डार्क का। तो हम डार्क पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो एप्लीकेशन है वो डार्क हो जाएगा। तो चलिए हम फिलहाल इसे हम लाइट कर देते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर चैट एंड मीडिया पर हम क्लिक करेंगे। मैसेज का जो फॉन्ट साइज होता है इसे आप यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। फिलहाल मेरा नॉर्मल पर सेट है तो मुझे सही रहने देते हैं। और नीचे में आप देख रहे हैं यूज सिस्टम इमोजी है, तो इसको हम ऑन कर देंगे तो हमारे इस एप्लीकेशन में इमोजीज आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर की सेंड से, जैसा कि हमें कीवर्ड के नीचे एक तीर टाइप का आता है जिसे हम क्लिक करके मैसेज को भेज सकते हैं, तो उसको भी आप चाहे तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं। और नीचे से आप यहाँ पर चैट बैकअप भी यहाँ ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप इसे स्टोरेज भी देख सकते हैं कितने इसके जो फोटो, वीडियो, फाइल, ऑडियो, तो सारे का यहाँ पर रिव्यू स्टोरेज देख सकते हैं कितने इसमें क्या है। तो ये Whatsapp से कई बेटर इसमें फीचर्स दिए गए हैं और आपको यूज करने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ से जो भी आपका मैसेज होगा उसका हिस्ट्री आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद कन्वर्सेशन लेंथ लिमिट भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं।
तो काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप ऊपर में न्यू ग्रुप यहाँ पर बना सकते हैं। उसके बाद मार्क और रीड का भी आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद इनवाइट फ्रेंड्स पर क्लिक करके आप इस सिग्नल एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप अपने दोस्तों को इनवाइट कर सकते हैं। उसके बाद हम सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो आपको काफ़ी सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं, जो भी मैंने आपको अभी बताया। तो सेटिंग्स के दो तरह के आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। आप चाहे तो थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ से आप सेटिंग्स में जा सकते हैं या अपने प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करके डायरेक्ट आप सेटिंग्स में आ सकते हैं। और इसमें आप देखिए नीचे में पेन का एक आइकन है, तो इसमें आप नोट भी बना सकते हैं। देखिए नोट टू सेल्फ पर क्लिक करके आप खुद का यहाँ पर नोट बना सकते हैं। और ये जो नोट है वो काफ़ी आपका सिक्योर रहेगा, किसी के साथ इसे शेयर नहीं किया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर कुछ लिख लेते हैं। तो ये जो भी आप यहाँ पर नोट बनाएंगे यहाँ पर वो सेव हो जाएगा। उसके बाद आप अपने मेंबर को भी यहाँ से ऐड कर सकते हैं। फिर से हम पेंसिल वाला आइकन पर क्लिक करेंगे और जो भी आपके जो कॉन्टैक्ट में आपके मेंबर्स होंगे उनको आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं एक एक करके। जैसे हमें इसे ऐड करना है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम कोई भी मैसेज करेंगे और यहाँ पर देखिए वो मेंबर यहाँ पर ऐड हो चुका है। जिसे हमने अभी यहाँ पर ऐड किया वो एक एक करके इस तरह आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल Whatsapp की तरह ही आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और मेरा सजेशन रहेगा कि आप Whatsapp को डिलीट कर देंगे तो वही अच्छा रहेगा, क्योंकि जब उसके जगह पर इतना अच्छा एप्लीकेशन आपको मिल रहा है। आप चाहे तो टेलीग्राम एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें और काफ़ी सारे फीचर आपको मिलते हैं। उसमें क्लाउड स्टोरेज मिल जाते हैं, उसमें आप चैनल क्रिएट कर सकते हैं, आप चाहे तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो टेलीग्राम कैसे यूज़ करना है उसके लिए मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ अपने चैनल पर, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो कुछ इस तरह आप सिग्नल एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं और इसमें अकाउंट बना सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर ऐसा ही वीडियो आपको मिलती रहती है। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि एप्लीकेशन आपको कैसा लगा। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।